बाबा भोले की महिमा है अपरंपार, करते हैं अपने भक्तों का उद्धार। शिव की दया आप पर भी बनी रहे और आपके जीवन में ना खुशियां भरी रहे और आपके साथ साथ आपके सारे परिवार पर बाबा का आशीर्वाद जो है, हाथ जो है वो बना रहे। और भगवान भी उन्हीं का साथ देते हैं जो अपने फ्यूचर को लेकर, अपने मेहनत को लेकर जो है वो ईमानदार रहते हैं। और इसी तरह क्लास को बोलूँगा आप सभी को महाशिवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं। और जो भी चैनल के ऊपर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिएगा ताकि हर एक क्लास का अपडेट आप सभी को मिलता रहे। और किसी भी एग्ज़ाम का मॉक टेस्ट जो है आप सभी हमारे एप्लीकेशन को ना डाउनलोड करने के बाद आप वहां पर जाकर हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में ही जो है आप टेस्ट दे सकते हैं, ठीक है। और इसका पूरा PDF आपको success key98 dot in से मिल जाएगा। और एक बात, क्लास के टाइमिंग को एक बार देख लीजिएगा ताकि आपका क्लास जो है वो बिल्कुल भी ना छूटे। और एक बात, शनिवार को, शनिवार यानी शनिवार को, शनिवार को शाम को छह बजे स्पेशल अनाउंसमेंट होने वाला है जीके क्लास को लेकर, जो आपको बिल्कुल स्पेशल मिलेगा। तो याद रखिएगा शनिवार को शाम को छह बजे, ठीक है। और आज कवर करेंगे हम सभी मिलकर 21 फरवरी के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के साथ। तो देखते हैं आज का पहला प्रश्न हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है। और आज का पहला प्रश्न है, सर्वश्रेष्ठ खेल क्षण श्रेणी में लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड्स में से किस भारतीय खेल व्यक्तित्व को सम्मानित किया गया है? ये अवार्ड किसको दिया गया है? और ये अवार्ड दिया गया है अपने इंडिया के भगवान सचिन तेंदुलकर को, ऑप्शन नंबर आपका डी। और ये बहुत बड़ा अवार्ड है खेल जगत में। अगला प्रश्न हमारे सामने, हर साल जो है सॉइल हेल्थ कार्ड डे हर साल भारत में कब मनाया जाता है, यह आपको बताना है इस क्वेश्चन में। और यह मनाया जाता है आपका 19 फरवरी को, यानी कि ऑप्शन नंबर बी, याद रखिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, भारत की पंछी 2020 के रिपोर्ट के अनुसार भारत में हाउस स्पैरो की स्थिति क्या है, यह आपको बताना है। किसके रिपोर्ट के अनुसार? तो भारत की पंछी 2020 के रिपोर्ट के अनुसार, ठीक है। State of India bird 2020 report के अकॉर्डिंग, और वो है रिपोर्ट के अनुसार जो है हाउस स्पैरो की जो स्थिति है वो क्या है, स्थिर है, ठीक है। और एक बात, आप सभी का आज का पहला प्रश्न ये है कि वर्ल्ड स्पैरो डे हम सभी कब मनाते हैं, यह आप सभी को कमेंट कर कर बताना है। यह आपका आज का पहला प्रश्न है, ठीक है। वर्ल्ड स्पैरो डे हम सभी प्रति साल कब मनाते हैं? अगला प्रश्न हमारे सामने है, हाल ही में किस देश ने रेडर टू क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण किया है? और ये सफल परीक्षण करने वाला देश है अपना दुश्मन कौन? पाकिस्तान। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, ये क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। मनोहर पर्रिकर, जिनका हाल फिलहाल में निधन हो गया था, आप सभी को पता है, जो गोवा के मुख्य पूर्व क्या थे, मुख्यमंत्री थे आपको, ठीक है। तो मनोहर पर्रिकर के नाम पर हाल ही में किस भारतीय संस्थान का नाम जो है वो रखा गया है? तो एक बार आप सभी ध्यान से देखना, ऑप्शन नंबर ए में मैंने नाम भी मेंशन कर दिया है, ठीक है। आप एक बार ध्यान से देखो, जो पहले संस्था था आपका रक्षा अध्ययन और विश्लेषण संस्थान, इसका नाम जो है ना वो चेंज कर कर अब क्या रखा गया है, Manohar Parrikar institute for defence study and analysis, ये नाम रखा गया है, ठीक है, याद रखिएगा एग्जाम। और हाँ, आज का आपका दूसरा प्रश्न ये है, आप सभी को बताना है कि अभी हाल फिलहाल में जो मैंने अभी आपको करंट अफेयर करवाया है, आप सभी को कमेंट करके बताना है ये कि सुषमा स्वराज के नाम पर अभी किस संस्थान का नाम जो है वो चेंज कर कर रखा गया है। अब भी हाल फिलहाल का क्वेश्चन है और इससे रिलेट कर रहा हूं उस क्वेश्चन को, तो आपको उसका आंसर देना है। इस क्वेश्चन को अच्छे से आप सभी समझ लेना। मनोहर पर्रिकर के नाम पर हाल ही में किस भारतीय संस्थान का नाम जो है वो रखा गया है? तो रक्षा अध्ययन और विश्लेषण संस्थान का नाम चेंज करके क्या रखा गया है, Manohar Parrikar institute for defence study and analysis, ठीक है। और आज का आपका दूसरा प्रश्न ये है कि सुषमा स्वराज के नाम पर किस संस्थान का नाम जो है वो चेंज किया गया है, ये आपको बताना है कमेंट कर कर। अभी दो दिन पहले मैंने आपको ये क्वेश्चन पढ़ाया था। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, अशरफ घानी ने किन देश के राष्ट्रपति के रूप में दूसरा कार्यकाल संभाला है? तो अशरफ घानी को जो है वो अफगानिस्तान का जो है वो दोबारा राष्ट्रपति बना दिया गया है, यानी ऑप्शन नंबर आपका डी। अगर बात करें यहीं पर कि अब अफगानिस्तान का राजधानी क्या है, तो वो है काबुल। मुद्रा तो अफगान अफगानी, और वहां के राष्ट्रपति कौन है, तो अशरफ घानी, ठीक है, जिनको दोबारा राष्ट्रपति बनाया गया दूसरे कार्यकाल के लिए। अगला प्रश्न हमारे सामने है, फीफा अंडर 17 महिला फुटबॉल विश्व कप 2020 की मेजबानी कौन सा देश जो है वो करने वाला है? तो यह मेजबानी करेगा आपका ऑप्शन नंबर बी भारत, यानी कि इंडिया।
और ये इंडिया में कहाँ कहाँ पर होगा, ये पूरा का पूरा जो वर्ल्ड कप टूर्नामेंट चलेगा ना अंडर सत्रह, यह मैच कहाँ कहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, तो मैं उसका भी नाम मैंने नोट कर दिया, एक बार देख लीजिएगा। नवी मुंबई, अहमदाबाद, कोलकाता, भुवनेश्वर और गुवाहाटी, इन जगह पर जो है आपका under 17 women's football world cup में जो है वो मैच कहाँ पर होंगे, यहाँ पर होंगे। और होस्ट कौन कर रहा है, तो इंडिया कर रहा है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस भारतीय खिलाड़ी ने हाल ही में एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में सत्तासी किलोग्राम, वो भी ग्रीको रोमन श्रेणी में, ठीक है, स्वर्ण पदक जीता है, उनका नाम बताना है। Which Indian player has recently won gold medal in 87 kg Greco Roman category in Asia wrestling championship, और उनका नाम है सुनील कुमार। ऑप्शन नंबर आपका ए, क्या है, सुनील कुमार। अगला प्रश्न हमारे सामने है, विश्व न्याय दिवस को विश्व स्तर पर कब मनाया जाता है, यह आपको बताना है। World day of social justice observed globally on which date, और वो दिन है आपका 20 फरवरी। ये क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है, इसको आप सभी नोट कर लीजिएगा, ठीक है। हालांकि इंपॉर्टेंट डेट और थीम को मैं दोबारा कराऊंगा पूरा ए टू जेड, इसीलिए मैं बोल रहा हूं आप सभी को शनिवार को शाम को 6 बजे आप सभी हमारे साथ जुड़े रहिएगा हमारे चैनल success key98 पर। स्पेशल अनाउंसमेंट आपको किया जाएगा जीके क्लास को लेकर। विश्व न्याय दिवस को विश्व स्तर पर कब मनाया, कब मनाया जाता है, तो वो है आपका 20 फरवरी। अगला प्रश्न हमारे सामने है, 7 राज्यों में महिलाओं को डिजिटल साक्षरता प्रदान करने के लिए फेसबुक ने कौन सा कार्यक्रम जो है वो शुरू किया है। और एक मैं आपको बोल दूं, इसके अंडर ना 1 लाख महिलाओं को जो है वो ट्रेनिंग दी जाएगी, ठीक है। और उस स्कीम का, उस अभियान का नाम क्या है, तो उस अभियान का नाम है हम डिजिटल सोचते हैं, वी थिंक डिजिटल। यह जो है वो अभियान है और इसके तहत 1 लाख महिलाओं को जो है वो ट्रेनिंग दी जाएगी इसके अंदर, याद रखिएगा फेसबुक के द्वारा। और फेसबुक के सीईओ कौन है, इसके ओनर आप सभी को पता है कौन है, मार्क जकरबर्ग। अगला प्रश्न हमारे सामने है, जलवायु परिवर्तन और महासागर स्वास्थ्य पर वैश्विक बैठक की मेजबानी करने के लिए कौन सा राज्य तैयार है?
यानी which state is all set to host a global meet on climate change and ocean health. और ये इसकी मेजबानी कौन सा देश, कौन सा राज्य करेगा? तो वो करेगा आपका ऑप्शन नंबर डी, केरला। और केरला के सीएम कौन है? पिनाराई विजयन। राज्यपाल कौन है? आरिफ मोहम्मद खान। और कैपिटल तो वो है आपका तिरुवनंतपुरम। ठीक है, तो ये थे आपकी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर 21 फरवरी का। इसका पूरा PDF आपको success key98 dot in पर मिल जाएगा, या फिर हमारे टेलीग्राम के ऊपर जो है वो लिंक दे दिया गया है, तो वहां से भी आप सभी जो है डाउनलोड कर सकते हैं। सो मेरे जितने भी भाई बहन देख रहे हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। आपका दिन बहुत अच्छा हो और अपने साथ साथ अपने मम्मी और पापा उनका भी ख्याल रखिएगा। और एक बात, आप सभी को महाशिवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं। भगवान का पूजा करिए, साथ साथ मेहनत भी करिएगा, तब जाकर जो मेहनत है ना वो दुगुना तेजी से रंग लाएगा आपके जीवन में। ठीक है, चलिए।